फेस्बुक इंडिया बिल्कुल पायस्ट काम करता है, बिल्कुल सौतेला व्यवार कर रहा है, कॉंग्रेसियों के साथ, भाजपा के साथ में पूरी तरह से मिला हुआ है, ये बाते हम कई सालों से कर रहे हैं, और अब ये बाते सत्य सिद्ध हो गई हैं, बहुत ही प्रतिष् में साफ साफ लिखा हुआ है, अंखी दास को ओफिस के लोग मोदी जी की पोती तक कहके पुकारते हैं, ये बाते हमारे सामने आई हैं, हमारे अपने युवा कॉंग्रेस के प्रदेश लेवल के जिला लेवल के विधानसभा लेवल के राष्ट्रिय तक इस तरों के हमारे पतादिकारियों के पेजिस को ब्लॉक किया जाता है, आईडी को बंद कर दिया जाता है और तरह तरह की याचनाय हम लोग झेल रहे हैं, फेस्बुक के सौतेले व्यवहार को चलते हैं, आप ये देखिए कि जब ऐसे प्लैटफॉर्म जिन पे खरोडों लोग प्रती दिन अपना समय दे रहे हो, और ये प्लैटफॉर्म अगर एक राजनीतिक दल के साथ में मिल के काम करें, तो फिर हमारे देश में लोगतंत्र का क्या मतलब रह जाएगा, 2019 चुनाओ के दौरान मैंने खुद जब हमारे विज्यापनों को फेस्बुक अपरूव नहीं कर रहा था, तो मैंने उसकी शिकायत शिवनाठ ठुकराल जी जो डारेक्टर पॉलिसी के हैं फेस्बुक के उनसे की थी, हमारी शिकायत के बावजूद हमारे विज्यापनों को साथ साथ दस दस दिनों तक रोका जाता रहा था, और उसके बाद भी आज तक हम देख रहे हैं एक साल बीच चुका है फेस्बुक के रवईये में कोई सुधार नहीं आया, ये भार्तिय युगा कॉंग्रेस और हमारी तरफ से आखरी चुनोती है, आखरी चेतावनी है फे बैन करने का इनके सारे प्रोड़क्त को भारत में बैन करने का एक महा अभियान छेडने को मजबूर होंगा, मेरा सभी अपने युगा कॉंग्रेस सोचल मीडिया के सातियों से अपने कॉंग्रेस परिवार से निवेधन है, यदि आपके साथ भी फेस्बुक में आपके आईडी बन की गई है आपके पेज को बन किया गया है तो आप भी अपना वीडियो बना के अपनी आवाज पुठाएं